आखें क्या कहती हैं? एक जानवर की आखें हमें उसके बारे में बहुत कुछ बताती है। यह भी कि वह जानवर शिकारी है या शिकार बनने वाला है। अमरीका के Berkeley University के विशेशग्यों ने समीन पर रहने वाले जानवरों की 214 जातियों का अधेयन किया। उन्होंने पाया कि इन जानवरों की आखों की पुत्लियां तीन तरह की होती हैं। लंबवत यानि खड़ी हुई, शैतिज यानि लेटी हुई, और गोल यानि हमारी और तुमारी तरह। उन्होंने ये पाया कि लंबवत यानि खड़ी हुई पुतलियों वाली जातियां आहम तोर पर घातक शिकारी होती है जो दिन वर राद दोनों में ही तैनात रहती है अन्य पुतलियों के तुल्ला में इन पुतलियों में अधिक रोश्नी जा सकती है जिससे शिकारी जानवर दूरी का सही और आसानी से अनुमान लगा सकते है शैतेज यानि लेटी हुई आकार के पुतलियों वाले जानवर आम तोर पर शाकाहरी वर शिकार बनने वाले जानवरों की श्वेणी में आते हैं इनकी आखें उनके सर के किनारों पर होती हैं इससे उन्हें अपने नीचे की जमीन आसानी से दिखती है शैतेज पुतलियां आखों के अंदर जाने वाली रोश्णी को नियंतरित करती हैं यह जानवर अपने सर को किसी भी दिशा में मोड़े या हिलाएं इनकी पुतलियां हर समय जमीन के साथ समानांतर रहती हैं आखीर में विशेशग्यों ने यह पाया कि गोलाकार पुतलियों वाले जानवर उचे होते हैं और शिकार करने के लिए पीछा करते हैं यह टीम अब आसमान और समुद्र के जानवरों का भी अधियान करेगी क्या पता उन्हें चिडियों और मचलियों की आखों में क्या-क्या दिख जाए